हेलो फ्रेंज मेरे चैनल में आप सब का स्वागत है फ्रेंज आज हम सीखेंगे बेवी स्वेटर डिजाइन इस डिजाइन आप बेवी फॉक में अपशाच प्लाइ कर सकते हैं इस तरह से बन क्या था फ्रेंड से और बैक सैड इसका इस तरह से दिखता है आईए सीखते हैं एक सिलाई हमने पूरी सिधी सिधी करके बनानी है सेकेंड रो रॉंग सैड इसमें हम पूरी रो सिधी सिधी करके बना लेंगे रॉंग सैड से पूरी रो सिधी सिधी कर बनाके कंप्टीट कर लेंगे अब कर दो यह रो हमारी कंप्टीट हो चुकी है यह डिजैन की पहली रो है दूसी रो में पूरी सिलाई हम सिधी सिधी करके कंप्टीट कर लेंगे यह डिजैन की दूसी रो भी कंप्टीट हो चुकी है अब डिजैन की तीसी रो तीसी रो में पहला वाला फंदा हम उड़्टा बना लेंगे धागा को आगे की तरव रखेंगे और इधर से हमने दो फंदे की बीच से धागा निकालके एक बर ऐसे धागा निकालेंगे और इन दोनुं फंदों को बैक सेट से सिधा सिधा करके बना लेंगे पहले इन दोनों फंदों को इस तरह लेके दो फंदे सीधे सीधे करके बना लेंगे दो फंदों के 20 से इस तरह से फंदा लेना है और फिर इन दोनों फंदों को सीधे सीधे करके बना लेंगे पूरी रो में यही रिपीट करेंगे दो फंदा के 20 से पहले हम फंदा निकालेंगे और इन दोनों फंदों को सीधा-सीधा करके बना लेंगे रोंक से डिजैन सुरू करना है इस तरह से दो फंदों के 20 से हमने पहले इस तरह धागा लेके दो फंदा को सीधा-सीधा बना लेंगे कि तीसी रो भी हमारी यह कंप्लीट हो चुकी है चौथी रो चौथी रो में पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे और यह जो तीन फंदे हैं इन फर्स्ट फंदे हमने उल्टा बना लेंगे और बीच वाला फंदा को हम बिना बुने उतार लेंगे धागा को आगे की तरव रखेंगे और बीच वाला फंदा इस तरह से बिना बुने उतारना है फिर इस फंदे को हम उल्टा बना लेंगे इस तरह से धागा को आगे की तरव रखेंगे जो बीच वाला फंदा है उसको ह इस फंदी के उपर से इस तरह से ले लेंगे धागा को आगे की तरव रखेंगे फस्ट वाला फंदा तीन फंदों में फस्ट वाला फंदा उल्टा बना लेंगे धागा को आगे की तरव रखेंगे बीच वाला फंदा पीना बुने उतारना है फिर अपनी तरव लेके धागा को इस फंदे को उल्टा बना लेंगे धागा को पीछे की तरव रखेंगे और जो ये बीच वाला फंदा है इसको इस वाले फंदे की उपासे इस तरह से ले लेंगे धागा को अपनी तरव रखेंगे पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे बीच वाले फंदे को बिना इसको हमने इस फंदे के उपर इस तरह से लेना है दागा को अपने तरफ लेंगे एक फंदा उल्टा बना लेंगे पहले दागा को पीछे के तरफ लेंगे बीच वाला फंदा बिना बुने उतारना उतारना है दागा को अपने तरफ लेंगे इस फंदे को भी उल्टा बना ल रखेंगे धागा और जो बीच वाला फंदा है इसको हम इस फंदे के उपर इस तरह लेलेंगे धागा अपनी तरफ रहेंगे पहला फंदा ओल्टा धागा को पीछी की तरफ लेंगे इसको हमने बिना बने उतारना है सिदी में फिर साइट वाला फंदा हम उल्टा बना लेंगे धागा को पीछे की तरव लेके जो सेंटर वाला फंदा है इसको हम इस फंदे की ऊपर इस तरह से ले लेंगे पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे धागा को पीछे की तरव लेंगे बीच वाला फंदा बिना वुने उतार लेंगे सिते हाथ की सलाई में इसको भी हम उल्टा बनाने के बाद धागा को पीछे की तरव रखके बीच वाले फंदे को इस फंदे की ऊपर इस तरह से ले लेंगे एक फंदा उल्टा दागा को आगे की तरव रखेंगे बीच वाला फंदा बिना मुने उतार लेंगे दागा को अपने तरव लेके इसको हम उल्टा बनाने की बाद जो बीच वाला फंदा है इसको इसके ऊपर से इस तरह से ले लेंगे पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे धागा को पीछे की तरव लेके दूसरे वाले फंदे को सीथे हाथ की सिलाई में रखके फिर एक बार धागा को अपनी तरव लेके एक फंदा उल्टा बनाने के बार जो बीच वाला फंदा है इसको इस फंदे के ऊपर इस तरह से ले लेंगे धागा को अपने तरव लेंगे पहला वाला फंदा उल्टा बना लेंगे धागा पीछी की तरव बीच वाले फंदे को बिना बुने लेना है फिर धाका को अपने तरब लेके इस फंदे को उल्टा बनाने के बार जो सेंटर वाला फंदा है उसको इस फंदे के ऊपर इस तरह से ले लेंगे इस साइट वाला फंदा है इसको सीधा ही बना लेंगे यह इस तासे बन क्या है यह फ्रेंज से फिर बैक से से पूर स्लाइस सीधी सीधी करके बना लेंगे पूर इस लाए हमने बैक से सीधी सीधी करके बनानी है डिजैन बनने के बाद यह हमारा एक डिजैन कंप्रीट हो चुका है इसके बाद हम दूसरा कलर का धागा यूज करेंगे आपको इस अभी कलर यूज कर सकते इसमें दूसरे कलर के धागा से हमने दो सलाइ हमने सीधी बूल्टिगर के कमप्रीट करनी है झाले कि दो चुछ लाई हमने दूसरे कलर का धागा से बनाना है एक सलाई हमारी बन चुकी है एक सलाई हम एक सलाई हम उल्टी बना लेंगे पूरी उल्टी उल्टी करके कमप्टीट कर लेंगे यह रूबी हमारी कमप्टीट हो चुकी है केके इस्ट्र से बन के आएगा फ्रेंड से इन छैस मिली को आपने बार बार रेपीट करना है में पूरा बन की यह इस को आएगा इसको आप बेवी स्वेटर बेवी फ्रोंग में अप्लाई कर सकते हैं इस्ट्र से देख सकते थेंक यू फिर मिलते एक नए वीडियो के साथ